Hey beautiful people, what's up guys? Welcome to JKSSB Online Tutorial. मैं हूं सतीश और स्टार्ट करते हैं आज का हमारा top most current affair MCQs with explanation for your upcoming competitive exam. Well, आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आप सबको बता दूं कि कल से हमारी JKSSB online tutorial app के ऊपर नायब तहसीलदार की क्लासेस जो हैं वो स्टार्ट होने वाली हैं। जितने भी कैंडिडेट जो नायब तहसीलदार के लिए इंटरेस्टेड हैं या तैयारी करना चाहते हैं वो लोग ऐप इंस्टॉल करके हमारे फ्री के लेक्चर्स जो हैं वो देख सकते हैं। ऑलराइट, वेल यूट्यूब पे भी हम अपडेट करना शुरू करेंगे, लेकिन यूट्यूब पे शॉर्ट क्लिप्स होंगी, हमारी फुल क्लिप्स जो हैं वो हमारी ऐप पे अवेलेबल होंगी। तो जितने भी कैंडिडेट हैं वो सारे आज ही ऐप इंस्टॉल करें और कल से आपको अपडेट जो है लेक्चर्स का वो होना शुरू हो जाएगा। क्लियर? चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। आज के लेक्चर का हमारा जो पहला क्वेश्चन है, पूछा गया है कि Masoud Pezeshkian has been elected as a president of which country? तो मसूद पेजेश्कियन जो है वो कौन सी कंट्री के प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए हैं, क्वेश्चन में ये पूछा गया। तो इसका जो आंसर है that is Iran. क्या आंसर है? ईरान। ऑलराइट, ये बेसिकली आपके इंटरनेशनल इवेंट के रिलेटेड क्वेश्चन है। अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए where was the global conclave, conclave होती है सभा, ठीक है, on plastic recycling and sustainability inaugurated. कहने का मतलब ये कि प्लास्टिक रिसाइकलिंग एंड सस्टेनेबिलिटी के ऊपर कौन सी जगह पे एक ग्लोबल कॉन्क्लेव जो है वो you know inaugurate किया गया। तो इसका जो आंसर है that is new Delhi. कहां पे बताओ? न्यू दिल्ली में प्लास्टिक रिसाइकलिंग एंड सस्टेनेबिलिटी को लेके एक जो सभा थी वो बैठाई गई, ठीक है। अब ये किस न्यू दिल्ली में किस जगह पे थी? That was Bharat Mandapam Pragati Maidan में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है कि बताइए which state government recently launch Lokpath mobile app for resolving road problem, ठीक है। ये कौन सी स्टेट ने, कौन सी स्टेट की गवर्नमेंट ने लोकपाथ मोबाइल ऐप जो है वो लॉन्च करा है ताकि रोड रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स है उनको सॉल्व किया जाए। तो कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने करा है? आंसर इसका एमपी, मध्य प्रदेश ने करा है। तो मध्य प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर है डॉक्टर मोहन यादव, उन्होंने इंट्रोड्यूस करा है ये लोकपाथ मोबाइल ऐप, जिसमें बेसिकली इन्होंने जो मेन एम है वो ये कि ट्रांसपेरेंसी जो है वो रखी जाए पब्लिक वेलफेयर के लिए। और पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट ने, पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट ने ये ऐप जो है डेवलप करी है सो that कि जो चार चालीस हजार किलोमीटर का जो हाईवे है उसको इम्प्रूव किया जाए। अगर कहीं पे कोई दिक्कत आती है तो जो मतलब लोगों की हेल्प से उसको रोड रिलेटेड प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया जाए। क्लियर? चलिए अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए which institution sign which institute sign an agreement with the Indian Register of Shipping to develop a ship trajectory prediction tool aim at improving maritime safety. तो कहने का मतलब ये कि कौन से इंस्टीट्यूशन ने एक एग्रीमेंट जो है वो साइन करा है, किसके साथ? इंडियन रजिस्टर ऑफ शिपिंग के साथ, सो that कि शिप ट्रेजेक्टर प्रेडिक्शन टूल जो है वो बनाया जाए, डेवलप करा जाए, सो that कि मैरीटाइम जो सेफ्टी है उसको इंप्रूव किया जाए। ठीक है, तो बेसिकली किस इंस्टीट्यूशन ने साइन करा है? आंसर है इसका आईआईटी मुंबई। अब बेसिकली इस टूल में क्या है, इस टूल में मेन फोकस यही किया गया है कि शिप जो है, मतलब इस टूल के आ, बनाने का जो मेन रीजन है, मेन एम है वो ये कि सेफ्टी के, सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से शिप जो है वो बिल्कुल सेफ जोन में रहे। कहना मतलब ये कि अगर सपोज करो शिप चल रही है और आगे कोई खतरा है तो शिप ऑटोमेटिकली डिसेबल हो जाए, ठीक है, वार्निंग से पहले ही, और आ, मतलब जो भी जो भी खतरा आने वाला दिख रहा है वहां पे, तो खतरा वो पहले ही ये टूल जो है वो डिटेक्ट कर ले और डिटेक्ट करते ही ये जो शिप है वो डिसेबल हो जाए, सो that कि वो मतलब अपनी सेफ्टी जो है वो कर सके या अपनी जो मतलब जो हेल्प जो है वो मंगवा सके। क्लियर? तो आईआईटी मुंबई ने इंडियन रजिस्टर ऑफ शिपिंग के साथ मिलके ये बेसिकली जो शिप ट्राजेक्टर प्रेडिक्शन टूल जो है वो बनाने का जो काम जो है वो स्टार्ट करा। अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए Sir Keir Starmer appointed as the new chief minister of which country? कौन से कंट्री के न्यू चीफ मिनिस्टर जो है वो बने हैं सर केयर स्टार्मर? तो इसका जो आंसर है दैट is United kingdom के। ठीक है, किसके? United Kingdom. अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है बताइए what is Down syndrome recently seen in news. तो ये डाउन सिंड्रोम जो है ये क्या है जो अभी न्यूज में देखने को मिला? ये बेसिकली कंडीशन होती है एक, आप देख रहे हो ना, ये ये कंडीशन होती है और ये कब होती है? जब किसी मतलब किसी के अंदर जब क्रोमोसोम्स जो हैं वो एक्स्ट्रा हो जाएं या कुछ पीस ऑफ क्रोमोसोम्स जो हैं वो उसमें उसकी उसकी वजह से ये जो लो सिंड्रोम जैसी कंडीशंस हैं वो देखने को मिलती है पर्सन्स में। ओके, चलिए, अच्छा इसका जो पहला केस है ना ये कहाँ पे देखने को मिला? ये मिला आपको निंदरहाल एक जगह है बेसिकली वहां पे। अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए what is the primary objective of the low frequency array recently seen in the news. कहने का मतलब ये कि ये जो लो फ्रीक्वेंसी अरे है इसका मेन प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है, प्राइमरी मकसद क्या है? तो इसका जो मेन मकसद वो यही कि यूनिवर्स को लो रेडियो फ्रीक्वेंसी पे ऑब्जर्व किया जा सके। क्या? To observe the universe at low radio frequency. Clear है? तो primary objective, this was the primary objective of low frequency array. ठीक है, अच्छा अब हम बात करते हैं कि ये बेसिकली आ, मतलब जो लोफर है, मतलब शॉर्ट में इसको बोला जाता है लोफर। ठीक है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए मिनामी तोरिशिमा, तोरिशिमा आइलैंड जो है was seen in the news recently belong to which country. मतलब मिनामी तोशिमा आइलैंड जो है वो कौन सी कंट्री से बिलोंग करता है, इन शॉर्ट क्वेश्चन में ये पूछा है। तो इसका जो आंसर है दैट इज जापान। क्या आंसर है इसका? जापान। क्लियर। चलिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए डुरंड कप जो है recently seen in the news is associate which with which sports. तो डुरंड कप जो है वो किस स्पोर्ट्स के साथ एसोसिएट है, क्वेश्चन में ये पूछा है। अब ये क्वेश्चन आपके स्टैटिक जीके का क्वेश्चन है जिसमें एक टॉपिक आता है स्पोर्ट्स, ठीक है, स्पोर्ट्स एंड अवार्ड्स। तो ये स्पोर्ट्स एंड अवार्ड्स दोनों के दोनों स्टैटिक जीके के पोर्शन को कवर करता है। तो डुरंड अवार्ड, अ, ग्रुप कप जो है, सॉरी डुरंड कप जो है वो किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, एसोसिएट है, दैट इज फुटबॉल। किससे रिलेटेड है? फुटबॉल से रिलेटेड है। क्लियर है। अब बेसिकली ये डुरंड का, अ, डुरंड कप जो कि एशिया का oldest cup based football tournament है वो स्टार्ट होने वाला है 27 जुलाई से और 31 अगस्त को ये खत्म होगा। और ये कहाँ पे हेल्ड होगा? ये हेल्ड होगा कोलकाता में। ओके, सो इसीलिए ये न्यूज में था और इसीलिए ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ओके, अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया बताइए in which state will South Asia's largest flying training organisation be establish. तो कहाँ पे साउथ एशिया का सबसे लार्जेस्ट फ्लाइंग ट्रेनिंग ऑर्गेनाइजेशन जो, जो है वो एस्टेब्लिश होने वाला है, कौन सी स्टेट में एस्टेब्लिश होने वाला है? इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग करोगे कमेंट सेक्शन में। ऑलराइट, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, take care, bye bye.